तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम paiso ka hisab करना सीखेंगे, paiso ka hisab. और इस वीडियो को देखने के बाद अगर आपके सामने कोई भी इस टाइप के क्वेश्चन आता है या किसी भी प्रकार के paiso ka hisab करना हो तो इस वीडियो को देखने के बाद आप बिल्कुल ही आसान तरीका से कर सकते हैं। इस वीडियो में जो भी आसान तरीका बताया जाएगा ना, उस आसान तरीका को यूज करके। तो देखिए हमारा क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन को केयरफुली पढ़ेंगे, समझेंगे, उसके बाद इसको काफ़ी आसान तरीका से सॉल्व करेंगे। तो देखिए हमारा क्वेश्चन क्या कह रहा है, तो हमारा क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है, देखिए इसको दहलाएंगे ना तो इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार, यानी यहाँ पर पचास हजार रुपये में दस के कितने नोट होंगे यह आपको बताना है। दोस्तों मान लीजिए कि किसी भी व्यक्ति के पास पचास हजार रुपये है और वो पूरे के पूरे पचास हज़ार रुपये जो है दस दस के नोट हैं, तो दस दस के नोट कितने नोट होंगे पचास हज़ार में, यही हमको निकालना है। तो कैसे निकालेंगे, तो बिल्कुल आसान तरीका है। करना क्या है, सबसे पहले टोटल अमाउंट कितना है, तो टोटल अमाउंट आपका है पचास हज़ार, यानी पूरे पचास हज़ार रुपये हैं। तो लिखेंगे सॉल्यूशन। सॉल्यूशन में क्या लिखेंगे, जो पूरा पचास हज़ार है ना, तो सबसे पहले आपको यहाँ पर पचास हज़ार रुपये लिखना होगा। उसके बाद देखिए कह रहे कि दस के कितने कह रहा है कि दस के कितने नोट होंगे, यानी दस के नोटों की संख्या पता करना है। तो करना क्या होगा, जो टोटल रुपए है ना उसमें सिर्फ आपको दस से डिवाइड कर देना है और आपको नोटों की संख्या पता चल जाएगा। यानी इसके बट्टा में हम यहाँ पर लिखेंगे दस। अब डिवाइड करेंगे तो एक जीरो से एक जीरो कट जाएगा और एक से भाग करेंगे पाँच हज़ार में तो आपका यहाँ पर पाँच हज़ार रुपये ही होगा। समझ रहे हैं ना, क्या होगा, पाँच हज़ार रुपये। और यही रुपये यानी इतना ही जो होगा आपका नोटों की संख्या होगा। क्या होगा, नोटों की संख्या। ये जो है आपका नोटों की संख्या है, यानी दस दस के पचास हज़ार में कितने नोट होंगे, तो पाँच हज़ार नोट होंगे दस दस के पचास हज़ार रुपये में। तो आइए एक और क्वेश्चन देखते हैं जिसमें आपको और भी बेहतरीन तरीका से समझ में आ जाए और इस वीडियो को देखने के बाद आपको जीवन में कभी भी इस टाइप के क्वेश्चन में दिक्कत ना हो। तो देखिए ये क्वेश्चन क्या कह रहा है, तो हमारा क्वेश्चन कह रहा है कि देखिए सात सौ, ये जो है सात सौ रुपये हैं, तो सात सौ में पचास के कितने नोट होंगे। देखिए कह रहा है कि पचास के नोटों की जो संख्या होगी ना कितने होगी, सात सौ रुपये में। तो जो टोटल अमाउंट है कितना है, सात सौ रुपये है। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर लिखना है सात सौ और इसमें भाग करना है, कितने के नोट चाहिए, पचास के नोट चाहिए ना, तो आपको इसमें पचास से भाग करना है। अब देखिए एक जीरो से एक जीरो कटेगा और पाँच से भाग करेंगे सत्तर में तो चौदह पंजे होता है सत्तर, यानी जो आपका आंसर आएगा ना यहाँ पर आपका चौदह आएगा। और ये जो होगी आपका नोटों की संख्या होगी, क्या होगी, नोटों की संख्या कितना होगा? चौदह। और यही इस क्वेश्चन का फाइनल आंसर है। तो दोस्तों I hope कि इस वीडियो के माध्यम से अगर आपके सामने इस टाइप के क्वेश्चन आता है तो आप उसको सॉल्व कर लेंगे। तो अगर यह वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कीजिएगा ताकि आपको नए वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे और आपकी जो भी math तैयारी है ना हमेशा चलती रहे और आपका math काफ़ी स्ट्रांग हो जाए।